साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें एक्स्क्लोसिव खबरें सुषान सिंग राजपूत की पहली बरसी आने वाली है 14 जून की तारीख नसदीक है और 14 जून ही वो दिन है जिस दिन सुषान के परिवार की सुषान के फैंस की सुषान के चाहने वालों की दुनिया भरबाद हो गई क्योंकि सुषान को हमेशा हमेशा के लिए सुला दिया गया अब 14 जून को क्या हुआ क्यों हुआ कैसे हुआ और किसके जरीए हुआ इन सारे सवालों के जवाब तलाशे ही जा रहे हैं और अब भी जान जा रही है लेकिन सुषान की पहली बरसी से ठीक पहले 14 जून के सारी गड़बड़ी का शक पहले से ही जताय जा रहा था सुशान के पिता कुछ और चाते थे हुआ कुछ और था बेहने कुछ और चाती थी हो कुछ और गया था और अब तो विवेक अबरोई ने बहुत सारी बातां कह दी है अब क्या क्या कहा विवेक ने कैसे कर दिये बड़े खुलासे और अब आगे क्या हो सकता है वो भी आपको बताएंगे आप इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके अपनी राए हमें जरूर दें और इनसाफ की आहास में लगे हुए हैं ये सब कुछ सुषान सिंग राजपूत के लिए हो रहा है अब 14 जून के ओमनूस तारीक भी नस्दीक है जब सुषान इस दुनिया से चले गए लेकिन इसी 14 जून से पहले सुषान की बरसी से ठीक पहले फिल्म अभिनेता विवेक अ पर भरोसा क्यों करना चाहिए तो सुषान सिंग राजपूत और विवेक अबरोई काफी अच्छे रिलेशन केरी करते थे दोनों के बीच में अच्छी पाच्चीत होती थी और सल्मान खान ने जब से सुषान के खिलाब काम किया था तब से तो विवेक सुषान को खासा प आउट थे बाकी सारे लोग बाहर ही खड़े थे और विवेक ने बाहर भी अंदर भी वहां सब कुछ देखा सब कुछ बर्दाश्ट किया लेकिन अब बर्दाश्ट नहीं कर पाए और बोल ही पड़े सुषान की पहली बर्सी से ठीक पहले विवेक अबरोय का बयानाया है विवेक ने कहा कि हमारी इंडस्ट्री में कुछ नहीं बहुत कुछ गरबड़ है लेकिन फिर भी कोई ये मानने को तयार नहीं होता कि इंडस्ट्री में गरबड़ी है या फिर यहां सब कुछ ठीक नह विवेग ने आगे कहा कि जो यहां गिर जाता है उसे और गिरा दिया जाता है और फिर उसे उठने ही नहीं दिया जाता है और रास्ते से हटा दिया जाता है क्योंकि यहां धालान पर जाने वाले लोगों को परदाश नहीं किया जाता विवेक ने आके कहा कि पिछले साल हमने बहुत बड़ी टेजिटी जेली है जब सुशान इस दुनिया से चला गया लेकिन फिर भी उसके बाद भी हमने कुछ नहीं सीखा हमने कुछ नहीं बदला विवेग ने सुशान्थ का नाम लेकर कहा कि सुशान्थ के वक्त भी सुशान्थ के जाने के बाद भी हमने कुछ भी नहीं सीखा क्योंकि हमारी इंडिस्ट्री और यहां के लोग कुछ भी सीखना और बदलना नहीं चाहते हैं विवेक ने कहा कि जो सुशान्त के साथ घलत हुआ उसकी कोई बात नहीं करता सारे लोग सुशान्त को ही दोश देते हैं विवेक ने आके खा मैंने भी अक्यला पंजेला है मैंने भी परिशानिया जहली है और मैं जानता हूँ कि इसमें कितने सपोर्ट की जरुरत होती है लेकिन किसी ने न तो मुझे और नहीं सुषान को सपोर्ट किया और नहीं साथ दिया अब यहाँ पर विवेक ओबरोई ने एक बार फिर कहा कि जब मैं सुशान के फुर्णल में गया था तो वहाँ भी मुझे गड़बड़ी लगी थी क्योंकि इंडस्टी में सब कुछ ठीक नहीं है और लोग इसे ठीक नहीं करना चाहते हैं अब यहाँ पर समझने वाली बात ही है कि विवेक ओबरोई सुशान के फुर्णल में शामिल हुए थे और तब भी विवेक ने कई तरह के सवाल उठाए थे अब भी विवेक ने सुशान को लेकर फुन्डल को लेकर उस दिन को लेकर 15 जून को लेकर बहुत कुछ कहा है बहुत कुछ गड़बडी की बात कही है गड़बडी के सवाल उठाएं अब ऐसे मैं माना जा रहा है कि विवेक ने फुंडल में कुछ तो ऐसा देखा होगा जो कि सामाने नहीं था या फिर कुछ तो वहाँ पर अलग था, कुछ तो गलत था नहीं तो विवेक अबरो इसे लेकर 15 जून को लेकर सवाल बिलकुल नहीं उठाते वैसे आगे बढ़ने से पहले आपको एक और बात बता दें कि वो ये कि सुशान्त के पिता केके सिंग सुशान्त का फुंडल पटना में करना चाते थे वो सुशान्त को पटना लेकर जाना चाते थे लेकिन उन्हें एहसान नहीं करने दिया गया अब ये किसने दबाब डाला किसने नहीं करने दिया गया ये अभी तक पता नहीं चला है लेकिन सुषान्द को पटना नहीं ले जाने दिया गया इतना है नहीं सुशान को लेकर ये भी आरोप लगा कि जल्दबाजी में उनका पीम किया गया और जल्दबाजी में ही रात को उनका पीम किया गया रात में रिपोर्ट बनाए गई और जल्दबाजी में ही अंतिम संस्कार भी कर दिया गया यानि कि 15 जून को लेकर सवाल पहले दिन से खड़े हो रहे थे और अब विवेक अबरोई ने भी इसे लेकर बहुत कुछ कहा है यहां तक कि सुशान्त की बेहन मीतू ने भी बहुत कुछ बड़ी बात ने कही थी बहुत गड़बडियों को लेकर सवाल उठाए थे और ऐसा ही कुछ अब विवेक अबरोई ने भी कहा है तो विवेक अबरोई ने ऐसा क्या देखा ऐसा क्या हुआ पंदरजून को इसका पूरा सच सामने आना चाहिए क्योंकि विवेक को सब कुछ खुल कर बताना चाहिए कि आखिर क्या हुआ था 15 जून को 14 जून से पहले सुशान के साथ क्या हुआ और विवेक को इसके बारे में जानकारी है वो जानते हैं तो उन्हें ये भी बताना चाहिए और पिछले एक साल में क्या क्या हुआ विवेक को ये भी बताना चाहिए ताकि सुशान का कुछ तो सच सामने आ सके कुछ तो जाच आके बढ़े और फुनरल के दिन की 15 जून के दिन की वो पूरी बात भी सामने आए पूरा खुलासा भी हो सके जिसकी शुरुआत जिसका एक सिरा विवेक ओबरोय ने यहां पर पकड़वाया है तो आपका विवेक इस खुलासे पर 15 जून की इस गरबड़ी पर क्या कहना है क्या वाकई में 15 जून को गरबड़ी वी थी 14 जून की तरह 15 जून को भी क्या कुछ गरबड़ हुआ था कमेंट करके आप भी जरूर बताएं और वीडियो को शेर जरूर करें तो सुशान सिंग राचपूत को लेकर अब तो सब ही जानते हैं कि वो कितने शार्प माइंड के थे, कितने ब्रिलियन्ट स्टूडन थे, साइन्स, प्लैनेट्स, गैलक्सी और कौन्टम फिजिक्स में उनकी जबर्दस दिलचस्पी दी यहां तक उन्होंने अपने घर बर एक हाई पावर टेलिसकोप तक रखा हुआ था, इतने नहीं सुशान के बारे में ये भी खबर आई थी कि सुशान ने तीन ऐसी कमपनियां रिजिस्टर्ट कराई थी जो कि साइन्स पर काम कर रहे थी और इन में रियाद चक्रवर्ती भ बबर का बयान आया है जिसके बार तो एक बार फिर से चर्चा उठने लगी है कि क्या सुशान को इन की साइंस राइवलरी के लिए खत्म कर दिया गया या सुशान्थ को उनके शार्प दिमाग की वज़े से उनके पेटेंट की वज़े से खत्म कर दिया गया प्रतीक बबर ने सुशान्थ के साथ अच्छी छोरे फिल्म में काम किया था उनका एक अलग औरा था, वो सबसे अलग थे सुशान सेट पर सब के साथ मजाग करते रहते थे लेकिन ये भी ध्यान रखते थे कि सामने वाली को भी इसमें मजा आए यानि कि सुशान सिर्फ अपने इंजॉय के लिए मजाग नहीं करते थे बलकि सब को खुश रखने के लिए मस्ती मजाग किया करते थे आगे देखे, प्रतीक बबर ने कहा कि सुशान यूनिक थे और सबसे अलग भी दिखते थे जब भी मिलते थे तो गर्म जोशी के साथ मिलते थे प्रतीक ने बताया कि वो सबसे बाचीत करना चाते थे और इसलिए अकसर सेट पर ही बैटे रहते थे, वैनिटी वैन में नहीं के बराबर जाते थे यहीने प्रतीक ने बताया कि सुशान साइंस, फिजिक्स, प्लैनेट्स और गैलेक्सी के बारे में खूब सारी बातें किया करते थे उन्हें बहुत ज्यादा एक्स्ट्रीम नौलेज दी, अब इसके आगे जो प्रतीक बबर ने कहा उसने सभी को हैरान कर दिया हलांकि कई लोग इसे डिकोड नहीं कर पाए, मगर हम इसे भी डिकोड करेंगे तो प्रतीक बबर ने बताया कि सुशान सिंग राजपूत ने कहा था कि वो चिछोरे फिल्म करने के बाद अंटार्क्टिका जाएंगे और वहां कुछ रिसर्च करेंगे अब प्रतीक ने बताया कि मैं सुनकर ये बात हैं हैरान हो गया क्योंकि ऐसा कौन कहता है आखिर कौन बर्फ से भरे अंटार्क्टिका में जाना चाता है लेकिन सुशान जाना चाता था और रिसर्च भी करना चाता था यानि कि सुशान के माइंड में बहुत कुछ चल रहा था फ्लेम मीडिया रिपोर्ट